हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल हाई एजुकेशन जोन में मैं हूँ राज दोस्तो जैसे कि हरियाना जीके से रिलेटे दोस्तो हमारी स्यांदार बहतरी इन सीरीज चल लई थी और 79 पार्ट के अंदर दोस्तो हमने अलग अलग पार्ट बनाकर लगबग 3,000 पलस क्योशन अंटच लेवल के अपडेट कर दी है वो पार्ट दोस्तो आपने नहीं देखें तो ये देखने का भी कोई मतलब नहीं है क्योंकि बहुत सारी अंचुhे क्योशन जो है आपसे छूट चुके हैं तो जैसे कि दोस्तो सभी के सभी औक साथ आचुके हैं और exam का level दोस्तों आपकी बार hard रहने की पूरी-पूरी समावना है क्योंकि दोस्तों जो पिछले exam सुने थे उसमें बहुत से लोग ने बहुत high score अचीव कर लिया था जिसकी वज़े से थोड़ा सा issue भी बन गया था तो उसी कोई साब से देखते हुए दोस्तों आगे exam simple आने के हरियाना के हम बात करें तो हरियाना जीके से रिलेटर जो है वो थोड़ा सा tough level जो है पूछा जाएगा और जो tough level दोस्तों पूछा जाएगा हमारी अगर आपने सारी कि सारी वीडियो देख रखी है तो दोस्तों आप असानी से solve कर लोगे क्योंकि दोस्तों हम बहुत सारी books का निचोड निकाल के जो है ये वीडियो बना रहे है तो दोस्तों चैनल पे नए आए और तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि latest वीडियो के update आप तक पहुंचती रही बिना टाइम बरबाद के शुरू करते हैं आज के first question से पहला question है हमारा Victoria समान किस वर्ष शुरू किया गया Victoria समान से related दोस्तों तीन से चार question बनते हैं हमारे कब शुरू किया गया पहला वेक्ति कौन था और हर्याना में कितनी लोगों को ये दिया जा चुका है तो right option की बात करें तो option हमारा बी रहेगा 1851 वर्ष के दोरान जो है Victoria समान जो है शुरू किया गया था वीर्था के लिए दोस्तों ये पुरुषकार दिया जाता है दर्बान सिंग नेगी थे पर्थम विजयता जिनको ये पुरुषकार दिया गया था दोस्तों कुछ बुक्स के अंदर 1856 दिया गया है जो गलत है Victoria समान की जो शुरूआत जो है वो 1856 के अंदर की गया ये कुछ बुक्स के अंदर जो गलत है वो सही कर लें आप ठीक है और हरियाना के कितने लोगों को ये समान दिया जा चुका है तो पांच लोगों को दोस्तों ये समान दिया जा चुका है सबसे ज़्यादा जो है विक्टोरिया क्रोस प्राप दोस्तों कहां से है ज़ज़ज़ए है तो इसका दोस्तो right option क्या रहेगा हमारा बी रहेगा next question है हमारा हरियाना का कौन सा संग्राले पुरानी वस्तुओं वय पुरानी मुद्राओं और राजा महराजाओं की कला करीतियों से जुड़ा हुआ संग्राले दोस्तो पुछा गया है number एक बात तो दोस्तो ये question सबसे important इसलिए है क्योंकि रज्यका सबसे बड़ा संग्राले भी इसी को कहा जाता है और सबसे प्राचीन संग्राले भी इसी को कहा जाता है तो हरियाना का कौन सा संग्राले पुरानी वस्तों का संग्राले पूछा जाए तो जजजर रहेगा पुरानी मुद्राओं का संग्राले पूछा जाए तो भी जजजर रहेगा राजा महराजाओं की कलाकरितियां कहां रखे गई है ये क्योशन भी पूचा जाए तो जजज़र ही संग्राले दोस्तो रहेगा सबसे बड़ा प्राचीन संग्राले भी पूच ले जाए तो भी हमारा क्या रहेगा जजज़र रहेगा नेश कोशन है दोस्तों हमारा कपिल मुनी का जनम हरियाना के किस तिर्थ से जुड़ा हुआ है तिर्थ दोस्तों यहां से पूछा गया है कि कपिल मुनी का जनम हरियाना के किस तिर्थ से जुड़ा हुआ है यह बात करें हैं घ अनल पर शेंप जह भी और धैका दोस्तों किस्ट एक किला है यह टेला किरषोली यह तीला किरषोली यह दोा नाम इसका टेला केरसोली यह तीरत नहीं है ये भी दोस्तों जीन के अंदर है और राम हद को दोस्तों आप सभी जानते हो जहां बगवान पर्षु नाम ने यग किया था क्या किया था राम हद के अंदर बगवान पर्षु नाम ने यग किया था और यहां बगवान पर्षु नाम का एक दोस्तों मंदिर भी क्या है तो यहां से भी दोस्तों शांदार question मनते हैं right option क्या रहेगा हमारा option D next question है हमारा पसू पक्सी गोद लेने की योजना जो है किस वर्ष शुरू की गई पसू पक्सी योजना चले थी गोद लेने की योजना शुरू की गई केप्टन अजय सिंग यादव थे उन्होंने 22,500 रूपे देकर जो पीपली चिडियागर के अंदर बलेक बग नामक जो पक्सी थे उनको दोस्तों इन्होंने गोद रिया था कोन केप्टन अजय यादव पहले वेक्ति पुछी जा सकते हैं कि पसू पक्सी को गोद लेने वाले हरियाना राज्ये के पर्थम केबिनेट मंतरी वैसे दोस्तों उस टाइम केबिनेट मंतरी जो थे तो इन्होंने जो है 22,500 रूपे देकर पीपली चिडियागर से बलेक बग नामक जो पक्सी है वो गोद लिये थे इस कोस्तान हमारा हरियाना के गठन के समय के थल किस जिले की एक तहसील हुआ करता था के थल की दोस्तों बात कीगी है के थल किस जिले की एक तहसील हुआ करता था राइट अप्सन की बात करें तो सी रहेगा दोस्तों करनाल हरियाना के गठन के समय कितल जो है, किसकी तसील हुआ करता था, तो करनाज जिले की तसील जो है, वो हुआ करता था बढ़ लेते हैं दोस्तों, next question की तरफ, next question है हमारा, हरियाना में सी सवाल सब्विता के कुल कितने स्थल है सथल दोस्तों पूछे गए हैं कि सी सवाल सब्विता के कितने हैं वेदिक सब्विता के कुल सथल कितने हैं कि उस्तों दोस्तों पूछा जा सकता है अगर सी सवाल सब्विता के कितने सथल हैं अगर दोस्तों वेदिक सब्विता के कुल सथल पूछे जाएं तो वो है दोस्तो 300 स्थल ये भी जुरूर रियाद करने हो सकता है हलका सा question exam में दे दिया जाए इसका दोस्तो right option हमारा डी रहेगा सी स्वाल सब्वेता के हम बात कर रहे हैं next question है दोस्तो हमारा हरियाना का लाल किला किसे कहते हैं बहुत ही शांदार question मनता है हरियाना का लाल किला किसे कहते हैं right option की दोस्तो हम बात करें तो option रहेगा sea, sea smell को हरियाना का लाल किला दोस्तो sea smell को किला दाता है क्योंकि ये दोस्तो दिल्ली की किले की जो लाल किला है उसकी हूब हूब नकल करके इमार्थ जो ये बनाए गई गई है कौन सी। seasonãy मकबरे की दोस्तो बनाएं गया थानेशर के अ गुजरी महल दोस्तो सलतनत काल का जो ताज महल जिसको कहा जाता है हमने पिछली वीडियो के अंदर क्यों शूर कवर किया था एक दोस्तो गुतुब मिनार के रियाना के अंदर किसी ने किसी एक्जाम में कोई ना question दोस्तो उस ही लिया जाता है इस question है हमारा के अंदर ये मिट्टी लवनता सोच संस्तान हलका सा question है के अंदर ये मिट्टी लवनता सोच संस्तान लग बग आपको सभी को पता होगा हम right option की बात करें तो यह रहेगा करणाल के अंदर दोस्तों ठीक है करणाल के अंदर यह हमारा सित है इसके लावा करणाल की हम बात करें तो जो हमारा के अंदर यह गेंव अनुसंदान के अलावा बहुत सारे अनुसंदान, अगर अनुसंदान पूछ लिया जाए और आप थोड़ा सा कन्फ्यूज हो जाओ तो वहाँ दोस्तों आप करनाल जिला ही लगा सके आ सकते हो और जैसे DWR के हम बात करें जो हमारा Director of Will Research है जिसको DWR shortcut में बोलते हैं तो हो भी दोस्तों अमारा कास्तियत है जो है करनाल के अंदर तो केंदरी या मिट्टी लवंटा सोच संस्थान की दोस्तों हम बात करें तो इसकी स्थापना कब की गई थी या सकती है 1969 पूछा पूरा पूछा जाए एक अगस्त इसके लाव दोस्तों केंदरीय गेहूं अनम सुन्दान पूछ ले जाए तो वो भी करनाल केंदर है जिसकी स्थाफना 1978 केंदर की गेती दोनों के दोनों क्योस्तों दोस्तों से आंदर बनते हैं हर्याना का कौन सा स्थल वनस्पतियों और जन्तों की विविद्दता के लिए परचित है राइट ओप्शन की दोस्तों हम बात करें तो ओप्शन रहेगा हमारा ए दोस्तों कालेश्टर की हम बात करें कालेसर दोस्तो जो राजय का दूसरा राष्टी उद्यान है कालेसर राष्टी उद्यान यम्ना नगर के अंदर दोस्तो यह स्थित है कहां पर स्थित है यम्ना नगर के अंदर 2003 के अंदर दोस्तो इसकी स्थाफना की गिती कब की गिती 2003 के अंदर एक से दो, दो से तीन, वो तीन से च्यार क्योस्टन, अगर आप एक क्योस्टन के साथ कावर कर रहे हो, आपको पक्का याद हो जाएंगे, एक्जाम में क्योस्टन अगर पूछा जाएगा, तो बिल्कुल भी जो है, confusion क्रियर जो है, नहीं होगी, सबसे ज़्यादा गिद कहा पाई जाते हैं, तो एसी हमें सबसे ज़्यादा के दोस्तों इसी काले सर के अंदर पाई जाते हैं, question दोस्तों वो भी पूछा जा चुका है, बढ़ लेते हैं next question के तरफ, वैसे दोस्तों छिलचला के हम बात कर लेते हैं, चिलचला सभी को पता है, ठीक है, और हमारा सहर, शिर्चा के दोस्तों हम बात कर लेते हैं, ठीक है, बेंडवास और छिलचला », बिंडवास दोस्तों हमारा जज्जर के अंदर है, और छिलचला हमारा का है कुरुक्षयत्तर के अंदर है, बिंडवास और खपरवास दोनUM कहा है, बढळ लेते हैं next question के तरफ, next question है, सो सोमवती अमश्य की दोस्तों बात कर ली गई है सोमवती अमश्य से रिलेट दोस्तों जब भी क्योशन पूसा जाए तो आप वहां जो है आंके बंद करके केथल लगा के आ सकते हो क्योंकि एक मातरी जगह है जहां पर इसका पिंड़दान का यह जो मेला बर जाता है फरल केथ सबसे इंपोर्टेंट है है वेलिओं का सहर पूछा जा सकता है फत्यावाद है बुढिया के वेली कहा है यम्नानगर के अंदर सेत है ठीक है इसके अलाव दोस्तों एक बागवाली कोठी है जद्जर के अंदर थोड़ी सी फेमस है ज्यादा नहीं है से तुझा नर सिंग के हैं थोड़ी सी दोस्तों जाधा फ्यमस थीक है? तो यह थोड़े से स्यांदार को इसन बनते है हमारे हैवेलियों से जिवडे हो ञभली तो यह दोस्तों हमारी नाहर ça वेलियोंabey pää से तो यह कार्तिक संद्कृत उच्छिकी यह तो यहांपर आयोजन हो पूरा कमपलेट ये बनता है, साथ तलाबों वहाए eight gate, तो साथ तलाबों का सहर जो हो किसे कहा जाता है के तलाब है अभी तो तो यहां पर वैसे कोई तलाब है नहीं लेकिन किसी टाइम में बहुत सारे प्राचीन जो बड़े तलाब हुआ करते थे इसलिए दोस्तों ये कैत करें तो option रहेगा हमारा 3.09 परसेंट दोस्तों 3.09 परसेंट राज्य का बाग जो है वो पहाड़ी वे क्या है चटानी है हर्याना में कुल क्रीशी शेत्रपल देश के कुल क्रीशी शेत्रपल के कितने बराबर है तो question पूचा जा सकता है तो 1.3 परतिसत ठीक है दोस्तों इसक कर दोस्तों अजो नाम जुरूर याद कर लेए किसी और एक जूरूर फसेगा इसके लाओ धोस्तों एक मुझरान दोलन पूचा जाता है अरियाना से समन्दित जो चोधरी देवी लाल के दवारा शुरू किया गया था उसकी अगर हम बात करें कब शुरू किया गया था तो 1952 वर्स के दौरान जो है वो शुरू किया गया था ये दो क्योशन दोस्तों एक दूसरे से जुड़े वेमानों और इनको अच्छे से कवर कर लो नेस्ट कोशन है तो किस दिले की हवेली में लाल के लेए के दरवाजे उतार कर लगाए गए अगर निर्मान दोस्तो कोशन पूँचा जा सकता है की वीवानी की अवेली थी है वेली का नाम एगर हम बात करें थी जयाराम की आवेली थी और दोस्तों 1853 में जो है इस अवेली का निर्माण किया गये था और इसवेली में जो तो लाल के लिए कि दरवाजे ुतार कर लगाये गए थे जो उस दुरान जो वाइसरायड नायड डलोजी जो थे ठीक है उन्होंने सेट की मितरता के कारण ये दर्वाजी इनको परदान किये थे तो ये मितरता के कारण दोस्तों गिफ्ट किये गे थे ठेट किये गे थे, किन को, ठीक है, यह हमारे जो इनके जैराम दास जो खुद थे, ठीक है, वाइसराय लाड लोजी के दवराइन सेट को जो है, यह गिफ्ट दिये गए थे, तो राइट ओप्शन क्या रहेगा, D रहेगा, नेश को सन हमारा बाखडा नहर की कुल लंबाई कितनी है लंबाई दोस्तों पूछी गई है कि बाखडा नहर की कुल लंबाई कितनी है राइट ओप्षन की दोस्तों हम बात करें तो ओप्षन रहेगा हमारा B दोस्तो 165 किलोमेटर 165 किलोमेटर की दोस्तों बाखडा नहर की लंबाई है सतलू नदी पर दोस्तो नांगल बांध बना कर ये निकाले गई है रोपड जिला दोस्तो पंजाब से ये शुरू होती है और प्रवेस्थल दोस्तो हरियाना के अंदर आज इमगड गाउं है टोवाना के अंदर वहां से ये प्रवेस्थ करती है नाीटि टू किलोमेक्र की नंबाई किस के है दोस्तो alumni ये हमारी SYल नहर की हरियाना लिल लॉंबाई है टॉटल लॉम्बाई है स्वाई L नहर की दोस्तो 14 किलोमेठर है ठीक है बढ़ले ये नेस्ट क्योशन की तरफ बात करें तो राइट ओप्शन जो रहेगा वो सी रहेगा दोस्तो केरू बिवानी केंदर है अगर दोस्तो सिंपल मयूरियम चिंकारा परजन केंदर पूछा जाए तो वो दोस्तो हमारा हो जयता है जब हुआ रेवाडी केंदर दो क्योशन दोस्तों यहां से जुड़े पिंजोवर पंशकुला केंदर जो बने हुए हैं नेच कै 시청 के अंडर जो है अनुके अंदर बढता है यह मेला तो ने बाता है वह थी ख़ए है तो राइट ओप्सन क्या रहेगा इस में हमारा बी बढद लेते हैं डर नेच के वेटा है हमारा हर्याना में हवेली ओफ दा उद्यवीर कहा स्थित है हवेली ओफ दा उद्यवीर राइट ओप्शन दोस्तों इसमें क्या रहेगा हमारा सी गुरू ग्राम हर्याना में हवेली ओफ दा उद्यवीर जो है वो गुरू ग्राम जिले के अंदर सित है आज का नेस्ट क्यो दोस्तो ये थोड़ा सा फैमस है, क्योंकि दोस्तो गुरू गरंत साहिब और रमायनों एक साथ जो है यहाँ पड़े जाती है, ठीक है, टोपियों वाला गुर्धुवरा ये के थलका साबसे फैमस है, इसके लावा गुरू दोवराります की से फैंस है, जो हमारा सा क्या रहेगा हमारा D कर्날 कर्णाल के अंदर तोस्तों एक मुनक नहर निकाली गीए जो फैमस् है मुनक नहर पस्ष्मीलिम्ना नहर से दोस्तों कर्णाल के मुनक की नमक स्थान से निकाले गीए इसलिए यह फैमस् तो श्यांदार कोशन बनता है यह भी राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा मारा दी रहेगा और दोस्तों इसका विवाद भी जो है चलता रहता है जो हमने पिछली वीडियो में फुल विस्तार से भी बताया हुआ है तो वीडियो को दोस्तों अभी तक लाइक नहीं के तो मिलते हैं धुक्त वीडियो में तब तक दोस्तों नमस्कार चाहर ह Wyoming